वेलकम टॉल आफ यू, माइनेम इस अंकी सिर्वास्तो, इस वीडियो में हम लोग कॉलम के प्रॉब्लम्स को सॉल करेंगे, तो जैसे कि आप जान सकते हैं कि यह मेरा कॉलम है, वर्टिकल मंबर इस कॉल्ड कॉलम, जिसमें आपका एक्जिया लोड लग रहा है, जिसमें आप तो बेसिकली अगर आप इसे, अगर आपका कॉलम का लेंथ बहुत ज्यादा लंबा है, तो इस पर कंप्रेसन नहीं होगा, यह आपका जो बॉड़ी है, थोड़ा सा इस टैप का बैंड करेगा, ठीक है, और यह पूरा लास्ट सिरे तक के नहीं बैंड होगा, उससे तक के का बैंड होगा, तो इतने लेंथ को हम कहते हैं, इतने लेंथ को हम कहते हैं, इफेक्टिव लेंथ, इतना लेंथ तक के को हम कहते हैं, इफेक्टिव लेंथ, तो हमें कई बार इस इफेक्टिव लेंथ को निकालने को कहता है, ठीक है, तो यह है आपका इफेक्टिव जैसे कि आप फार्मूला देख सकते हैं यह है आपका effective length और जो total length होती है जो total length होती है आपके column की total length ठीक है यह है आपके column की total length तो इसे मैं किस से सो करता हूं सिर्फ L से ठीक है और L E क्या सो कर रहे है effective length है जहां तक कि मेरा column bend हुआ है I hope यह आपको समझ में आ रहा होगा तो यह जो bend हुआ है जिस load के current bend हुआ है उसे कहते है effective load या crippling load या buckling load यह जो हो रहा है इसे buckling कहते है ठीक है buckling या crippling ठीक है तो हमें हम numerical solve नहीं करेंगे हम basically उसके concept को देखेंगे कि हमें इसके problem को solve करते समय हमें क्या क्या प्रॉब्लम फेस करना पड़ सकता है ठीक है तो सबस यह वाला formula जो आप देख रहे है pe equal to pi square e i min by le square यह तो आपको लिखी लेना है उसके बद आपको अपने question में यह check करना है कि आपको find out क्या करना है ठीक है फिर आपको यह देखना है कि आपके पास given data में कौन-कौन सी value है और कौन सी नहीं है तो जो value नहीं होगी obvious सी बात है आ हम इस formula को समझते है pe आपका buckling load, crippling load या effective load ठीक है equal to pi square तो pi की तो value अब जानते हो e modulus of elasticity इसका value generally question पे देता है और अगर question पे अगर capital E का value नहीं दे तो आप खुद से consider कर सकते हैं जैसे कि 210 giga pascal या mega pascal ठीक है तो आप इसकी value खुद से consider कर सकते हैं ठीक है उसके बाद है जो आप I minimum देख सकते हैं ठीक है तो I minimum के बारे में मैं आपसे discuss करना चाहूंगा I जो है आपका moment of inertia है ठीक है मैं नीचे में draw करता हूँ I जो है I है आपका moment of inertia आई है आपका moment of inertia आई है आपका moment of inertia है तो जो आपका moment of inertia होता है वो मैं x-axis के about भी होता है y-axis के about भी होता है ठीक है तो अगर मैं यहां पर एक मैं आपको possible case का moment of inertia बता रहो जैसे एक pure circle है एक pure circle है ठीक है यह circle है आपका ठीक है तो circle का अगर मैं circle को divide करूँ तो यह कुछ इस step से divide होगा ठीक है तो इसमें जो horizontal member है जो horizontal member है इसे मैं x-x show कर रहा हूँ जो vertical है उसे मैं y-y show कर रहा हूँ यह cross section है basically अगर आप column को उपर से देखते हो तो उपर से देखने पर आपको उसका cross section दिखता है उसका जो area दिखता है यह वही चीज है ठीक है तो उपर से case में moment of inertia आपका होता है moment of inertia होता है सबसे पहली चीज moment of inertia in x direction and moment of inertia in y direction आपका circular के case में होता है ठीक है same होता है ठीक है πाई बाई 64 और इसका जो भी diameter होगा इसका जो भी आपका diameter होगा जैसे diameter अगर मैं d consider करूँ तो d की power 4 यह कपके case में है जब आपका एक solid है इसके बीच में कोई hole नहीं है यह कोई hollow नहीं है ठीक है यह solid column है ठीक है solid column है जिसका cross section है circular तो circular cross section के लिए circular cross section के लिए आपका यह वाला moment of inertia का formula होता है pi by 64 into d का square ठीक है और इसका unit क्या निकल के आएगा pi by 64 का तो कोई unit नहीं होता d है आपका diameter तो diameter आपका meter में हो सकता है mm में हो सकता है तो मैं consider करूंगा कि इसका जो unit आएगा mm की power 4 आएगा है क्योंकि power में 4 है ठीक है अब अब बात करते हैं कहीं यह hollow हुआ कहीं होलो हुआ होलो का मतलब होता है कि बीच में hole है ठीक है तो हम एक बार और बना करके तो उसे mind मत करना, ठीक है, अब मैं इसे x direction, y direction बना दिया, ठीक है, फिर से मैं यहाँ पर दिखा दिया, यह x direction है, यह y direction है, ठीक है, अब मैं hatching से show करता हूँ, इसका solid area, ठीक है, यह जो मैं hatching कर रहा हूँ, यह solid area है, ठीक है, और जिसे मैं hatching नहीं कर रहा हूँ, जो beach का portion है, वो hollow है मतलब वहाँ पर कुछ नहीं है वो hole है तो इस case में आपका moment of inertia क्या होता है इस case में आपका moment of inertia इस case में भी आपका moment of inertia x और y direction दोनों में same होगा moment of inertia in x direction equal to moment of inertia in y direction equal to क्या हैगा equal to क्या हैगा equal to 5 by 64 जैसे कि आपके पिछले case में था इसके साथ में एक चीज़े और आजाएगी आपका यहाँ पर दो type के diameter है एक है external diameter बाहर का diameter outer diameter जिसे मैं capital D से सो कर रहा हूँ और एक है inner diameter जो अंदर का diameter है जिसे मैं small d से सो कर रहा हूँ तो इसका formula हो जाएगा जैसे उसके में small d की power 4 था तो इसमें क्या हो जाएगा external diameter की power 4 minus internal diameter की power 4 ठीक है तो यह आपका moment of inertia का formula हो गया ठीक है तो आपका column जनरली circular shape का ही होता है तो आपको इनी formula का यूज करना पड़ेगा अगर वो solid है तो आपको पाई बाई 64 d की power 4 का यूज करना पड़ेगा और अगर अगर वो hollow है खोकले हैं अंदर से तो आपको इस formula का यूज करना होगा जो मैं यहां पर दिखा रहा हूं ओके but but suppose आपके पास एक rectangle cross section का आ गया ठीक है अब यह rectangle cross section कैसे हुआ जब आप column को उपर से देखे रहे हो जब आप column को उपर से देखे रहे हो और उपर से देखने पर अगर आपको rectangle की तरह दिखा तो मतलब कि इसका Tie rocks section है आपका rectangle ठीक है तो rectangle में तो आपका diameter होता नहीं है ठीक है इसमें एक आपका horizontal component होता है और इसमें एक आपका होता है vertical component तो horizontal component को मैं मालो B से सो कर रहा हूँ, B याने की width ठीक है, उसकी चोड़ाई और उसकी height याने की depth को मैं D से सो कर रहा हूँ तो इस case में आपका moment of inertia B आएगा, ठीक है तो इस case में आपका जो moment of inertia आएगा वो x और y direction दोनों में अलग-अलग होगा ठीक है तो इस चीज़ों को आपको ध्यान में रखना है यह x direction हो गया और यह y direction हो गया तो moment of inertia आपके rectangle cross section के लिए दोनों में अलग-अलग होगा ठीक है moment of inertia in x direction क्या हो जाएगा पहले वो देख लेते हैं तो moment of inertia in x direction क्या हो जाएगा b d cube upon 12 b d cube upon 12 यह कब के case में होगा अगर मैं आपसे पूछू moment of inertia about x axis पूछू तो आप बताओगे b d cube upon 12 ठीक है और अगर मैं पूछू moment of inertia about y-axis तो आपको क्या बताना है b cube d फिर से लिख देता हूँ b cube d upon 12 अब आप देख सकते हैं कि दोनों के दोनों moment of inertia आपके अलग-अलग है ठीक है अब आपको मैं थोड़े पहले ले करके चलता हूँ थोड़ा हम उपर चल करके देखते हैं तो मैं आपको यहाँ पर formula में बताया था कि जो p effective load या crippling load या buckling load का जो आपका formula है formula क्या है आपका? pi square e i minimum तो i minimum क्या है? आपका moment of inertia ठीक है? i minimum है आपका moment of inertia अब यह ऐसा moment of inertia है जो कि minimum होगा तो आप x direction और y direction दोनों के लिए moment of inertia को calculate करोगे ठीक है? suppose आप x direction और y direction दोनों में moment of inertia को calculate किये तो आपको इस formula में कौन सा moment of inertia को put करना है? जिसकी value आपकी कम हो जो कि minimum value हो आप moment of inertia की ठीक है? तो suppose जैसे कि यह rectangle था suppose यह rectangle था अगर मैं for an example for an example अगर मैं x direction के लिए moment of inertia निकाला अगर वो आया मेरा 20 mm की power 4 और suppose मैं y direction के लिए moment of inertia निकाला और suppose वो आ गया 30 mm की power 4 तो यहाँ पर मैं formula में कौन सा put करूँगा? formula में मैं वाला put करूँगा जो मेरी minimum value है क्योंकि i minimum का वही मतलब होता है जो मेरी minimum value है मैं उसे put करूँगा तो minimum क्या है 20 mm की power 4 तो मैं इस value को इस formula में put करूँगा तो यह था i minimum का case ओके? ठीक है? तो अब generally आपके पास circular cross section की जब बात होती है circular cross section की तो circular cross section में आपका moment of inertia about x axis and y axis दोनों के दोनों same होते हैं तो minimum कौन सा लेना है वाला सवाल नहीं उठता जो भी आपको value आएगी वही value आपको उसमें put कर नहीं होगी इसमें minimum maximum नहीं होता क्योंकि moment of inertia about x axis and y axis circular cross section के लिए same होता है ठीक है? यह था circular का formula और जो hollow है उसका formula भी मैं यहाँ पर आपको दिखा चुका हूँ ठीक है? तो एक होता है solid जिसमें कोई hole नहीं है तब आप यह अला consider करोगे अगर वह hollow case की बात कर रहा है तो आप यह अला formula को यूज करोगे दोनों में कोई जादा अंतर नहीं है solid वाले में 5 by 64 d की power 4 है इसमें 5 by 64 d की power 4 मैनस d की power 4 है और capital D क्यास हो कर रहा है external diameter जो की बड़ा है और small d क्यास हो कर रहा है छोटा diameter ठीक है अब यहां पर मैं एक चीज़ और discuss करना चाहूँगा एक चीज़ और discuss करना चाहूँगा आप लोगों से जब सपोज आपके पास hollow diameter का एक problem आ गया सपोज आपके पास hollow diameter का एक problem आ गया आपके पास hollow diameter का एक problem आ गया आपके पास hollow case का एक problem आ गया मैं इसे color से fill करके दिखा देता हूँ इस प्रकर का कुछ आपके पास problem आ गया और इसका जो axis है उसे भी मैं बना देता हूँ कुछ इस तरीके से यह है उसका axis ठीक है तो इसके दो diameter है एक internal diameter है एक internal diameter है यह small d और एक external diameter है यह capital D ठीक है तो इस case में generally question में आपको घुमाने के लिए क्या करता है आपको external diameter की value दे दिया रहता है आपको external diameter की value दे दिया रहता है capital D ठीक है और आपको इसकी thickness की value दे दी होती है तो सिर्फ थिकनेस से आपका काम नहीं चलना है है जब तक कि आप इसका internal diameter पता ना कर लो तब तक कि आप इसका moment of inertia कैसे निकालोगे इसका moment of inertia क्या होता है इसका moment of inertia होता है x direction और y direction में दोनों में same होगा इसका ठीक है तो मैं इसे एक ही बार लिख रहा हूं इसका moment of inertia होगा पाई बाई 64 जो मैं पहले लिखा चुका हूं वही लिख रहा हूं ठीक है capital d की power 4 minus small d की power 4 तो small d क्या है आपका inner diameter है तो आपको moment of inertia में small d की तो जरौत पढ़ने ही चौली है और आपको question में हर बर क्या करेगा आपको capital d की value दिया रहेगा external diameter की value हमेशा आपको दिया रहेगा और आपको thickness की value हमेशा दी हुई होगी आपको कभी भी सामने से internal diameter का value नहीं देगा तो आपको उसे calculate कसे करना है तो आप यह सोच करके देखो यह जो thickness की value आपको दी हुई है यह कहां पर की value है यह जो मैं draw कर रहा हूं उससे ध्यान से देखिए जो blue color से मैं show कर रहा हूं यह है आपका thickness ठीक है तो मैं क्या यहां पर लिख सकता हूँ यहां पर है मेरे टी जो मैं blue color से show कर दिया हूं इतना portion है मेरे टी ठीक है भाई यही thickness हमारा यहां पर भी तो आएगा यही ihan पर भी तो आएगा basically मैं क्या कर रहा हूँ आपको diameter और thickness के time में एक relation बता रहा हूँ जिससे कि आप small d की value को निकाल सको ठीक है कुछ नो कुछ तो relation होगा इनका अपस में तो उसकी value को आप निकाल सको ठीक है तो यहाँ पर मैं फिर से लिख दिया t ठीक है तो यहाँ पर 2 thickness है मेरे पास दो थीकनेस है ठीक है ठीक है ठीकनेस लेकी है पर सो करना चाहूं तो मैं 2 जगा कर सकता हूँ अब आप एक चीज़ सोच करके देखो diameter आप कहां से कहां काउंट करते हो इस point से ले करके, इस point तक के, जो मैं red color से so कर रहा हूँ, यहां से ले करके, यहां तक के, आपका diameter कहलाता है, तो मैं इसे ऐसे लिख सकता हूँ, capital D, मेरा यहां से यहां तक मेरा capital D है, तो अगर मैं इसे लिखना चाहूँ तो मैं कैसे लिख सकता हूँ वो आप मुझे बताईए और ये beach का portion क्या so कर रहा है? beach का remaining portion मैं अलग color से so कर के दिखा देता हूँ beach का जो remaining portion है beach का जो remaining portion है वो small d को so कर रहा है beach का remaining portion small d को so कर रहा है है न तो मैं इसे equation के terms में कैसे लिख सकते हो इस equation के terms में कैसे लिख सकते हो है ना मैं इसे लिखूंगा capital D capital D यानि कि external diameter equal to capital D external diameter equal to सबसे पहले यह T आएगा t plus small d plus फिर small t अब अब figure में देख करके बता सकते हो मैं जो लिखा हूँ वो सही लिखा हूँ बिल्कुल ठीक है इसे मैं और क्या लिख सकता हूँ 2T 2T plus D 2T plus D ठीक है मैं लिख सकता हूँ 2T plus D मतलब कि अगर आपके पास external diameter D की value है और आपके पास thickness की value है तो अब यहां से small d की value को easily calculate कर सकते हो और अगर आप ऐसा नहीं करोगे तो आपको small d की value नहीं मिलेगी और आप इसका moment of inertia नहीं निकाल पाओगे ठीक है तो यह तो बात हो गई यहां से आपका complete moment of inertia निकल जाता है अगर आपका यह circular है और solid है external और internal diameter की बात नहीं हो रही है तो बहुत अच्छी बात है अगर hollow की बात हो रही है तो आपको internal diameter calculate करना ही पड़ेगा और calculate करने के लिए आपको इस formula का जरौत पड़ेगा आपको calculate करने के लिए इस formula का जरौत पड़ेगा external diameter equal to 2t plus internal diameter यानि कि small d ठीक है तो यहां से आपका moment of inertia निकल जाएगा ठीक है और अगर rectangle की बात हुई तो rectangle का तो rectangle के case में rectangle के case में मैंने आपको दो formula बताया एक moment of inertia about x-axis and moment of inertia about y-axis तो दोनों में से minimum जो भी value आती है आपको उसको put करना है इस formula में ठीक है तो हम लोग एक बार repeat करते हैं यह जो आपका effective load का formula है उसमें πाई के लिए तो आपको कूछ नहीं करना है पाई की तो value आपके पास होती है ठीक है modulus of elasticity अगर आपको नहीं दी हुई है तो आप खुद consider करोगे जैसे 210 GPa ठीक है अपने हिसाब से consider करके बना सकते हो अगर नहीं दिया है तो ठीक है i minimum i minimum में वह पूट करोगे जो moment of inertia आपका minimum आया है वह moment of inertia को put करोगे अगर moment of inertia about x-axis छोटा आया है तो आप उससे put करोगे अगर moment of inertia अगर से about y-axis छोटा है तो आप उससे इधर put करोगे ठीक है उसके बाद जो नीचे में आप देख सकते हैं le le क्या होता है effective length होता है le क्या होता है le क्या होता है आपका effective length effective le is called effective length तो effective length क्या होता है बेसिकली आपको figure से देख कर कर समझ आ रहा होगा जितना दूरी तक के का आपका column effect हुआ है इस load के कारण उसे कहते हैं effective length of the column ठीक है तो तो आपका जो column है बहुत लंबा सा होता है column ठीक है vertical member is called column तो जब आप उस पे axial load लगा रहे हो axial load लगा रहे हो तो column चुंकि आपका लंबा है तो compression ना हो करके यह buckling होना चालो हो जाएगा crippling आएगा थोड़ा सा band होएगा आप जो यह band होएगा तो यह पूरे entire length तक के band नहीं होगा यह column का कुछ ही portion deflect होगा जैसे कि मैं रेड़ कलर से सो कर रहा हूँ सिर्फ इतना पोर्षन deflect होगा ठीक है सिर्फ इतना पोर्षन जो बचा हुआ remaining का जो नीचे का आप देख सकते हो उससे कुछ effect नहीं आएगा ठीक है उसे कुछ effect नहीं आएगा तो इसलिए le क्या है आपका effective length है जितना दूरी तक कि आपका buckling load work किया है ठीक है अगर मैं बोलू आपको le को calculate करना है तो simple सा है भाई le equal to capital L by root 2 इसका मतलब है कि जो total length है L total length है जितना भी आपका column है L अगर आप उसे root 2 से divide कर दो तो आपका effective length निकल आएगा मतलब आप एक चीज़ देख सकते हैं कि effective length आपका load के उपर depend नहीं करता column की length के उपर depend करता है कि effective length कितना होना चाहिए यहाँ पर load की कोई involvement नहीं है तो इतनी सारी value को जब आप इसमें put कर दोगे तो आपको finally किसकी value देखने को मिलेगी आपको finally value मिलेगी buckling load या तो crippling load या तो effective load की value आपको देखने को मिलेगी, जब आप इस पर put कर दोगे, एक और एक छोटा सा case, अगर आपको question में factor of safety की value दी हुई है, तो आप वहाँ सा safe load भी calculate कर सकते हो, ठीक है, एक होता है effective load, कि हमारा column को कितना effect करेगा, कितना band कर देगा, एक होता है effective load, ठीक है, मतलब ऐसा load, जो हमारे column को buckling कर ही दे, जो crippling कर ही दे, जो उसे band कर ही दे, वो हमारा है effective load, ठीक है, या buckling load है न, तो यह आप समझ गए, पर अगर आपको question में factor of safety की value दी हुई होती है, अगर आपको question में factor of safety की value दी हुई होती है, तो उससे आप safe load भी calculate कर सकते हो, और safe load का क्य मतलब है, ऐसा load, जो load आप जब column पे लगाओगे, तो उस पे कोई असर नहीं पड़ेगा, मतलब ऐसा वो maximum load है, जहां तक कि आपका column bear कर सकता है, बीना buckling के, ठीक है, तो उसे कैसे calculate करोगे, तो factor of safety कुछ नहीं होता है, factor of safety की value का भी 1 रहती है, का भी 2 रहती है, का भी 3 रहत है, डिपेंड करता है, और यह एक parameter है, जिससे आप यह calculate करते हो, कि आपका जो भी design है, safe है की नहीं है, ठीक है, तो यहां पर बात हो रही, यह column की, तो suppose यहां पर मैं ले रहा हूँ, suppose आपको question में दिया हुआ है, factor of safety की value है, आपकी 2, suppose आपको question में बोला है, factor of safety की आपकी value ह है, 2, तो आपको क्या करना होगा, आपको क्या calculate करना है, आपको safe load calculate करना है, ठीक है, आपको safe load calculate करना है, कहां पर draw करूँ, हाँ, यहीं पर कर लेता हूँ, आपको safe load calculate करना है, तो calculate करके दिखाता हूँ, suppose आपके पस factor of safety की value है, 2, तो आपको safe load calculate करना है, और यह से calculate करने के लिए, पी safe, पी safe, equal to, पी effective by factor of safety, simple सा, मतलब की, कहने का यह मतलब है, अगर आपको factor of safety की value 2 दी हुई है, या जो भी value दी हुई है, 3 दी हुई है, उस particular factor of safety की value को, आप इस load की value से divide जब आप कर दोगे, तो आपको p safe की value मिल जाती है, तो suppose हमारे पस factor of safety की value 2 है, तो जो हमारे जो effective load निकल करके आया था, गर हम उसे 2 से divide कर दे, तो हमारे निकल जाएगी, safe load की value, मतलब इतना load हमारा column bear कर सकता है, बिना किसी buckling या crippling के, ठीके, तो I hope यह वीडियो आपको पसंद आई हो, तो like, share and subscribe जरूरू कर दीजिए, ओके बाबाए,